नमस्कार दोस्तों, क्या हाल है? तो मैं Monojit Nandi आज आपको ये जो फ़ोटो है थोड़ा सा एडिट करके दिखाऊंगा क्या BASICS होते हैं जो बिगिनर है उनको हेल्प करेगा। तो ये जो फ़ोटो है वो हमने ये जो lens है m10n का वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, मिनोल्टा का 25 mm। तो इसका लुक आप देख सकते हो, बहुत ही ब्रिलियंट lens है ये। इसका क्लैरिटी क्वालिटी जो भी है बहुत ही बेटर है, ग्लास भी बहुत अच्छा है, ब्लैक बॉर्डर बहुत ही कम आता है जो बहुत ही बेस्ट चीज़ है। 1.3 या 4x पे आपका पूरा ब्लैक बॉर्डर रिमूव हो जाता है और आप बहुत सारा एरिया भी कवर कर सकते हो और आपको अच्छा खासा डिटेल्स भी मिल जाता है। तो चलिए ये जो अपना lens फ़ोटो है इसको एडिट करते हैं स्नैपसीड पे, हम लोग वही करते हैं। तो डायरेक्टली जाते हैं स्नैपसीड पे। तो थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ा लूँगा lens का, फ़ोन का, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे कि क्या-क्या चीज़ है जो हमको ठीक करना चाहिए तो वो देख लेते हैं। ये जो फ़ोटोज़ आप देख सकते हो इसमें जो हेड है that is in main focus, but जो बाकी के पार्ट्स है लगभग ये जो साइड्स है ये फुल फोकस में नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने फ़ोटो को लिया है इस एंगल से, मतलब हमने फ़ोटो को इस एंगल से लिया है, आ, इस साइड से नहीं लिया है। तो आ, उस हिसाब से हमको ऐसा एक मतलब आउटपुट चाहिए जो फाइनल रिजल्ट हो जो इस हेड को ही मेन फोकस पे रखे। तो हम क्या कर लेंगे, इसको डायरेक्टली जाके क्रॉप कर लेंगे, नॉर्मल सी फ्रेम लेंगे फ्री साइज पे, फिर इसको डालेंगे क्रॉप पे, ठीक है। अब देख सकते हो ये जो पीछे वाला जो ब्लर वाला पार्ट है हम उसको भी ले रहे हैं ताकि ये जो फ्रेम है पूरा सा पूरा अच्छा दिखे चारों तरफ से कि ये एक ड्रैगन फ्लाई है और हम इसका फ़ोटो ले रहे हैं। तो ठीक है, चलो इसको क्रॉप कर लेते हैं, डन है। अभी ये हमको सिर्फ ऐसा एक आउटपुट मिल रहा है। तो इसको हम क्या करेंगे, जो सेकेंड पार्ट है तो टूल्स पे जाएंगे, फिर यहाँ पे जो अपना ट्यून इमेज है वहाँ पे जाएंगे। तो ट्यून पे जाके हम नीचे क्लिक करके यहाँ पे देखना आप सैचुरेशन का ऑप्शन है, तो ऐसे करके सैचुरेशन पे जाएंगे। सैचुरेशन पे जाके हम जस्ट सॉरी सैचुरेशन को थोड़ा सा बढ़ाएंगे, ज़्यादा भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि फ़ोटो ऑलरेडी गुड कंडीशन है जो कलर है, बस सैचुरेशन को इतना रखते हैं। फिर हम क्या करते हैं, एम्बियंस जो है इसको थोड़ा सा बढ़ाते हैं। एम्बियंस घटाएंगे तो ऐसा डार्क हो जाएगा कुछ कुछ पार्ट्स, और बढ़ाएंगे तो ऐसा हो जाएगा। तो हमको ज़्यादा नहीं चाहिए, हम इतना रखते हैं। तो फ़ोटो क्या होगा वो एच डी में दिखेगा पूरा का पूरा। अब हर एक फ़ोटो में उसके कंडीशन या जो जो एटमॉस्फेयर है फ़ोटो का उस हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। ऐसा नहीं कि हर टाइम इतना ही रखना है, ठीक है। आप फ़ोटो एक फ्री टू यूज़, मतलब इसमें फ्रीडम है आपका, आप कैसे आपका जो सोच है, आपका जो थॉट प्रोसेस है आप उसको एक्सप्रेस करो और आपका जो नज़रिया है वो फोटोग्राफी के थ्रू आप एक्सप्रेस करो। तो यहाँ पे डन करते हैं। अभी जो मेन काम बाकी है, टूल्स पे जाएंगे, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, डिटेल्स मिलेगा और डिटेल्स पे क्लिक करो। उसके बाद नीचे जाओ, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, एक है स्ट्रक्चर, दो है शार्पनिंग। तो मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप स्ट्रक्चर को यूज़ करो, मतलब स्ट्रक्चर को हंड्रेड कर दो तो फ़ोटो क्या होगा, फ़ोटो बहुत जगह से ऐसे हो जाएंगे, ऐसे काला काला दिखेगा, ऐसा बहुत सारे लोग आप देखोगे कि वो क्या कर देते हैं, ऐसे हाई कर देते हैं फुल डिटेल्स के लिए, तो ये दिख जाता है काला काला पार्ट्स, ऐसे नॉइज़ आ जाते हैं। तो आप इसको इग्नोर करो, आप सिंपली क्या करो, स्ट्रक्चर को पहले आप जैसे नॉर्मल था वैसे रखने दो, आप सिर्फ शार्पनिंग, ये जो सेकेंड वाला पार्ट है वो यूज़ करो, शार्पनिंग को आप हाई करो थोड़ा सा पहले, ठीक है, सिंपल, फिर कर दो राइट। अभी आप क्या करो, यहाँ पे जाके ये जो ऑप्शन है, मतलब ये जो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ पे व्यू एडिट्स का ऑप्शन आएगा, आप क्लिक करो, फिर आप डिटेल्स पे क्लिक करो, फिर ये जो बीच का ऑप्शन है ऐसे बीच का, तो आप उस पर क्लिक करो। फिर आप क्या करो, आप देखो कि ये सिलेक्ट अभी शायद हो रहा है, ठीक है, मतलब एक सेकेंड में देख लेता हूँ। हाँ, अभी देखो ये विदाउट एनी शार्पनिंग है और अभी विथ शार्पनिंग है। तो हम क्या करेंगे, हम इसको पूरा मतलब चारों तरफ से नहीं पूछेंगे, हम इसको विदाउट शार्पनिंग नॉर्मल करते हैं। और ये जो ये जो चीज़ है इसको हम थोड़ा बढ़ा देंगे, एक सेकेंड रुक जाओ आप, इसको पूछ लेते हैं। हाँ, तो ये जो पार्ट है, मतलब जो आई का ये पार्ट है, हम इस पे ये जो शार्पनिंग हमने पहले यूज़ किया है उसको सिर्फ इस पार्ट पे अप्लाई करेंगे, बाकी पे रहने देंगे जैसे नॉर्मल था। तो हम करते हैं जाके, तो अब देख लो आ, कैसा हो रहा है, ये देख लो कैसा हो रहा है। तो हम इसको करते हैं, ठीक है, ऐसे हो गया अपना काम। ये हर एक फ़ोटो में अप्लाई करना ज़रूरी है, ठीक है। आप चाहे कुछ भी lens यूज़ कर रहे हो, कुछ भी चीज़ यूज़ कर रहे हो, तो ये नॉर्मल सी बात है, ये आप यूज़ कर सकते हो इजीली, ठीक है। तो ये अपना डन हो गया। तो ये सिर्फ इस पार्ट पे देखो, बाकी के शार्पने शार्पनिंग है, अभी मैं नॉर्मल रखता हूँ, तो ये सिर्फ इस पार्ट पे फोकस हो रहा है, तो यही ज़रूरी है। अभी क्या करेंगे, फिर एक बार डिटेल्स पे जाएंगे, डिटेल्स पे जाके स्ट्रक्चर जो है, अभी स्ट्रक्चर पे थोड़ा सा खेलेंगे, अगर ज़रूरत हो तो स्ट्रक्चर पे, स्ट्रक्चर पे जाके मैं थर्टी सेवन रखता हूँ। फिर सेम प्रोसेस है, यहाँ पे जाऊँगा, व्यू एडिट्स पे क्लिक करूँगा, डिटेल्स पे जाऊँगा, बीच का क्लिक करूँगा, फिर मैं क्या करूँगा, सेम प्रोसेस है, आई पे क्लिक करूँगा और इस जगह पे फिर से मैं क्लिक मतलब पूरा लगा दूंगा।
तो आप देख सकते हो पूरा अपना हेड का जो है वो इन फोकस हो गया। अभी ये फ़ोटोज़ कैसा दिख रहा है, अभी क्या करेंगे, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा आपको नॉइज़ दिख रहा होगा, दो तीन बार जो डिटेल्स हमने अप्लाई किया है तो ऐसे नॉइज़ तो आ रहे हैं। तो हम जाके डायरेक्टली ये जब आप लेंस ब्लर पे क्लिक करोगे, ये जो ऑप्शन है यहाँ पे लेंस ब्लर, तो इस पे जब हम क्लिक करेंगे तो ये विग्नेट जो है, ये नीचे जो इसका विग्नेट है ए थर्टी होगा या ट्रांजिशन इतना होगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट क्लिक हो जाएगा, लेकिन आपको इसको एडजस्ट करना है। क्या करेंगे, ऐसे करके हम ब्लर को हाई या कम कर सकते हैं। तो पहले विग्नेट को जीरो करते हैं, ट्रांजिशन को रखने देते हैं, ब्लर को कि हम कित हमको कितना चाहिए, ठीक है, हमको ज़्यादा नहीं चाहिए, हमको बस इतना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, ब्लर को थोड़ा सा बढ़ाएंगे, ट्रांजिशन को देख लेंगे कितना ज़रूरत है, ट्रांजिशन को आप एडजस्ट कर लो और ये ब्लर को रहने देते हैं। अगर ज़्यादा भी करेंगे तो फ़ोटो में ऐसा डलनेस आ जाएगा, तो हम इसको रहने देते हैं। तो ये हो गया अपना फ़ोटो लगभग एडिट। अभी देखते हैं एक नया चीज़ है, मैं आपको बताता हूँ। सॉरी, इस पर क्लिक करके आ, अपना जो वार्मथ है फ़ोटो का वो हाई या कम कर सकते हैं, अभी ज़रूरत है थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, इसमें ग्रीन टोन ज़्यादा है, थोड़ा सा क्रॉप कर लेता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा क्रॉप मैंने कर लिया। अभी आ, ये पर्सपेक्टिव है, इसको थोड़ा यूज़ करेंगे पर्सपेक्टिव को। देखो पर्सपेक्टिव को हमने यूज़ किया तो फ़ोटो का लुक एकदम ऐसे बदल गया, ऐसे था ऐसा बदल गया। तो आप पर्सपेक्टिव को यूज़ करके इसका जो लुक है, इसका जो एंगल है, आप इसको इजीली चेंज कर सकते हो। तो ये रहा अपना फाइनल आउटपुट। अभी मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा रोटेट करके देखता हूँ कि रोटेट होता है कि इसमें कैसा लगता है। हाँ, तो ऐसा भी ठीक लग, ठीक लग रहा है। थोड़ा सा, हाँ, ऐसे थोड़ा सा रोटेट कर लूँगा एंगल से तो और भी बेहतर दिखेगा। तो ये है अपना फाइनल आउटपुट। तो आप ऐसे ही अपना जो फ़ोटोज़ है इसको आप एडिट कर सकते हो। एक बार सेव करने के बाद शेयर पे क्लिक करो तो ये सेव हो गया। अब इसको मल्टीपल टाइम आप क्रॉप कर सकते हो, और भी अगर आपको एंगल चाहिए तो आप इजीली क्रॉप कर सकते हो। तो मैं ऐसे कर देता हूँ, ठीक है, ताकि मेरे को और भी जो भी एंगल है वो मिल जाए इस एंगल के लिए, तो मैं ये भी कर लेता हूँ। तो अभी ये अपना एडिट पूरा हो चुका है।